arvind kejriwal देश में इकलौते ऐसे मुख्यमंत्री तो थे ही जो पद पे रहते हुए गिरफ्तार किए गए, लेकिन शायद arvind kejriwal देश के इकलौते ऐसे शख्स भी बन गए हैं जो जिनको सुप्रीम कोर्ट ने ED केस में दो बार अंतरिम जमानत दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने arvind kejriwal को अंतरिम जमानत दे दी है। arvind kejriwal ने अपनी गिरफ्तारी को 21 मार्च को जो ED ने दिल्ली शराब नीति मामले में arvind kejriwal को रात को उनको उनके घर से गिरफ्तार किया था, उस मामले में सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी और ये कहा था कि ये गिरफ्तारी अवैध है। तो उस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अभी फैसला नहीं सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि गिरफ्तारी की ज़रूरत थी या नहीं थी, ये एक मामला ऐसा है जिसको बड़ी बेंच को हम भेज रहे हैं, लेकिन arvind kejriwal 90 दिनों से जेल में हैं, तो फिलहाल हम उनको अंतरिम जमानत दे रहे हैं। तो arvind kejriwal के लिए एक राहत भी है, क्योंकि अब हालांकि वो भी बाहर नहीं आ सकते हैं क्योंकि CBI केस में उनको गिरफ्तार किया गया है, लेकिन अ, arvind kejriwal को ED के केस में अंतरिम जमानत मिली है, यानी कि जब तक सुप्रीम कोर्ट तय नहीं करता, करता है बड़े सवाल को, तब तक arvind kejriwal उस केस में फिलहाल जमानत पर हैं और अब CBI केस में ही अगर वो उनको जमानत मिल जाती है आगे चलकर तो वो बाहर आ सकते हैं। मेरे साथ मेरे वरिष्ठ सहयोगी आशीष भार्गव हैं जो सुप्रीम कोर्ट से हमारे लिए तमाम खबरें लेके आते हैं और बहुत कानून के बहुत जानकार हैं। आशीष जी, एक बड़ा सवाल जो सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा है और जो एक बड़ी टिप्पणी की है जो आप बता रहे थे, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि महज पूछताछ के आधार पर, यानी इंटेरोगेशन के आधार पर किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। तो इसका मतलब बताइए कि क्या इसका मतलब वही है जो arvind kejriwal कह रहे थे कि अ, ब-, कुछ लोगों के बयान ले लिए हैं और उन बयानों के आधार पर ही मुझे गिरफ्तार कर लिया है, क्या इसका मतलब यही है?
जी बिल्कुल, देखिए यहाँ पर एक बड़ी चीज़ हुई थी कि जब सुनवाई चल रही थी तो ED का ये मानना था कि गिरफ्तारी के आ, का कारण और रीजन टू बिलीव, यानी अफसर को अगर लगे कि गिरफ्तारी का कारण मौजूद है तो अफसर गिरफ्तारी ED का कर सकता है पीएमएलए में सेक्टर 19 के तहत।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर जो arvind kejriwal की तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी बार बार कह रहे थे कि यही सबूत हैं, कोई नई चीज़ आप बताइए कि आपके पास ऐसी क्या चीज़ आई है जो arvind kejriwal को गिरफ्तार किया जा रहा है।
हम्म।
2022 से मामला चल रहा है, मनीष सिसोदिया कब से बंद थे,
हम्म।
जेल में हैं पिछले साल फरवरी से, डेढ़ साल के करीब।
हाँ, सोलह, सोलह महीने से, फरवरी 2023 से जेल में है मनीष सिसोदिया।
आ, आ, जी तो, आ, तो यही सब चीज़ें थी। तो उस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज़ तो साफ कर दी है कि सिर्फ पूछताछ के आधार पर, इंटेरोगेशन के आधार पर आप गिरफ्तारी नहीं कर सकते, किसी की भी गिरफ्तारी गवाह से हो रही हो, आरोपी से हो रही हो,
यानी पूछताछ वो चाहे arvind kejriwal से हो रही हो, मनीष सिसोदिया से, या किसी भी किसी गवाह से, या कि किसी ने कुछ कह दिया या नहीं कहा तो उसके आधार पर आप गिरफ्तार नहीं कर सकते, ये सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया।
आ, उसके आधार पर आप गिरफ्तार नहीं कर सकते। आप आरोप आरोपी तो बना सकते हैं, गिरफ्तार नहीं कर सकते।
हाँ, गिरफ्तार नहीं कर सकते, ठीक है।
तो लेकिन क्या मटेरियल होना चाहिए जिसके आधार पर आप गिरफ्तारी कर सकते हैं, वो मटेरियल था कि नहीं था arvind kejriwal के केस में, ये तमाम चीज़ें हैं जो हैं वो दे दी लार्जर बेंच में, यानी तीन जजेस की बेंच में भेज दी गई हैं।
हाँ,
वो इसलिए भेजी गई हैं क्योंकि पहले से पीएमएलए के मामलों में तीन जजेस की बेंच सुनवाई कर रही है।
यानी गिरफ्तारी की जरूरत थी या नहीं थी, क्योंकि केस तो पहले से चल रहा था।
जरूरत और गिरफ्तारी की जरूरत थी या नहीं थी, ये गिरफ्तारी अवैध थी या नहीं थी, जैसे arvind kejriwal कह रहे थे, वो अभी सुनवाई के बाद जो, जो तीन जजेस की बेंच ये फैसला करेगी, तब तक उनको अंतरिम जमानत दे दी गई है।
हाँ। हाँ। हाँ।
दूसरी चीज़ ये हुई है कि उन्होंने कहा है कि ये जो मुद्दा है कि अरविंद केजरीवाल अपने पद पर रहेंगे या नहीं रहेंगे, ये जो है उन्हें कहा कि अदालत इस तरह के फैसले दे सकती है, हमें संदेह है कि आप पद से उतर जाइए, ये अरविंद केजरीवाल को तय करना है, इसलिए हम ये उस पर छोड़ देते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
यानी वो जो मुद्दा था कि वो गिरफ्तारी के बाद भी जेल से जेल से सरकार चला रहे हैं, उनको पद छोड़ देना चाहिए, हाई कोर्ट में भी आया था, हाई कोर्ट ने भी सुनने से इनकार कर दिया था कि हम कोई नहीं है, एक मोरल, एक नैतिक मामला है, कानूनी मामला नहीं है, तो उस पर इन्होंने फैसला दे दिया।
हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ। हम्म।
कुल मिलाकर वो बाहर नहीं आ पाएंगे क्योंकि CBI का केस है, लेकिन उनके लिए बड़ी राहत यह है कि उनके लिए खिड़की खुली है, उस खिड़की में जो है जाली लगी है, तो आप बाहर देख तो सकते हैं लेकिन बाहर निकल नहीं सकते हैं जब तक वो जाली ना हटे।
हाँ।
वो जाली जो है, वो जो सलाखें हैं, वो जाली जो है वो CBI केस की हैं।
हाँ। हाँ।
अगर, क्योंकि वहाँ भी देखिए आप केस बड़ी बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, हाई कोर्ट में पेंडिंग है, हाई कोर्ट से अगर कोई किसी भी तरह का कुछ होता है, कोई भी पक्ष जो होगा तो वो सुप्रीम कोर्ट आएगा, तो सुप्रीम कोर्ट से ही वो मुझे लगता है फैसला होगा।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
लेकिन वो जो जाली है उससे आप हवा भी अंदर आ सकती है, हाँ हाँ, ना आप देख सकते थे ना कोई आपको देख सकता था, वो रास्ता खुल गया है इस फैसले से।
हाँ, अभी तक तो बिल्कुल बंद था, अब तो हवा ना उधर देख पा रहे थे, हवा भी नहीं आ रही थी। हाँ। हाँ। हाँ।
तो अब कुल मिलाकर अब अरविंद केजरीवाल को वो जाली हटवानी है, वो उनके लिए उतना मुश्किल अब अब उतना रास्ता रहा नहीं जितना मुश्किल पहले था, क्योंकि पहले खिड़की पूरी तरह बंद थी, बाहर से ताला था
हम्म। हाँ। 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 ED का केस ज़्यादा वो होता है।
जी, तो वो अंतरिम जमानत वो फिलहाल पा चुके हैं।
हाँ।
तीन जज जब बनेंगे बनेंगी, बेंच जब बैठेगी बैठेगी, वो एक अलग बात है, वो अब वो चीफ के ऊपर है, चीफ जस्टिस वो कब बनाएंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन अगर अब वो CBI केस में किसी भी तरह की राहत ले आते हैं तो फ़ौरन जेल से आने का रास्ता उनका साफ हो गया, खिड़की खुल जाएगी, खिड़की के साथ दरवाज़ा भी ऑटोमेटिक खुल जाएगा और वो जेल से बाहर आ जाएंगे।
हम्म। हाँ।
लेकिन पूरी तरह बाहर जब आएंगे, जब क्योंकि जो ट्रायल चल रहा है जिस पे कॉग्निजेंस भी ले लिया है, उनको किंग पिन जो बताया गया, आम आदमी पार्टी को भी आरोपी बना दिया गया है, वो एक सेपरेट कोज ऑफ एक्शन है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
यहाँ पर क्योंकि उन्होंने अभी यहाँ पर मेरिट पे कोई सुनवाई ही नहीं है कि केस ठीक था कि नहीं था, क्योंकि वो तो ट्रायल का इशू है, तो वो ट्रायल अलग चीज़ है।
हाँ। हाँ।
लेकिन यहाँ पर अगर उनको अब CBI केस में ज़मानत मिलती है, अंतरिम ज़मानत मिलती है, तो वो फ़ौरन जेल से बाहर आने का रास्ता उनका साफ हो गया है। ED केस तो अभी ट्रायल के स्टेज पे है, कॉग्निजेंस हुआ है, वो चलता रहेगा।
हाँ।
लेकिन एक आरोपी के लिए सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि वो जेल से बाहर आ जाए।
बाहर आ जाए। हाँ हाँ।
और सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ी बात ये की है कि वो हमें भूलना नहीं चाहिए कि वो चुने हुए प्रतिनिधि हैं, नब्बे दिन से ज़्यादा जेल में है।
हम्म। हम्म।
हालांकि PMLA केस में देखें तो नब्बे दिन कुछ नहीं होता, मनीष सिसोदिया डेढ़ साल से जेल में है।
हम्म हम्म हम्म।
तो लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी राहत उनको, जैसे आप कह रहे थे, दो बार दी है, कहीं ना कहीं, और वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कदम था, ठीक है।
हाँ, एक बार एक बार चुनाव के समय पे दी थी, एक्स्ट्रा थी। हाँ, ऐसी जमानत किसी किसी को मिली नहीं।
हम उस समय भी यही कह रहे थे कि असाधारण कदम है सुप्रीम कोर्ट का, और सुप्रीम कोर्ट ने उसके बाद हेमंत सोरेन से लेकर तमाम नेता यहाँ आए थे, आम आदमी पार्टी का एक एमएलए पंजाब से आया था, वो भी सेम ग्राउंड लेके इलेक्शन में भाग लेना चाहता था, उसको भी मना कर दिया था।
हाँ। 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 हाँ।
तो ये एक बड़ी राहत है, बड़ी कानूनी लड़ाई में एक हम ये कहेंगे कि अरविंद केजरीवाल की कुछ हद तक जीत हुई है, क्योंकि ED की उन सारी दलीलों को नहीं माना है। PMLA के अगर इतने कठोर प्रावधान हैं और इतनी बड़ी चीज़ें हैं, बहुत सारे लोग सालों से जेल में हैं PMLA में, लेकिन अरविंद केजरीवाल को अंतरिम जमानत दे दी है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं प्राइमा फेसी सुप्रीम कोर्ट को लग रहा है कि इस केस में कानूनी जो पहलू हैं पीएमएलए के प्रावधानों को, उन पर आगे समीक्षा की ज़रूरत है और तब तक वो समीक्षा की ज़रूरत है तो वो अरविंद केजरीवाल को जमानत दे रहे हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो बेनिफिट ऑफ डाउट अगर हम कहें, जब शंका सुप्रीम कोर्ट ने कर दी तो शंका का जो असर है वो सीधे सीधे आरोपी के पक्ष में जाता है।
हाँ। हाँ। पर क्या आशीष जी, क्या ये कहना सही होगा कि अब ये केस जो है, ये जो एक सवाल है कि गिरफ्तारी की ज़रूरत है या नहीं, रीज़न टू बिलीव ED के अधिकारियों के पास पुख्ता है या नहीं, ये एक ऐसा बड़ा सवाल है जिसमें न केवल अरविंद केजरीवाल का आगे का भविष्य तय होगा बल्कि और भी जो ईडी के जो और केस होते हैं उस पर सुप्रीम कोर्ट गाइडलाइन तय करेगा।
आज यही हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल। आप आ, बिल्कुल आप देखिए, तीन जजेस ने एक फैसला दिया था जिसमें सारी ईडी की पावर को जो है वो उन, उन्होंने उसको मान लिया था कि बिल्कुल सब ठीक है।
हाँ।
लेकिन उसके बाद की जो डेवलपमेंट सुप्रीम कोर्ट में हुई है वो ये हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ने उस पर रिव्यू भी करने शुरू किया है।
हाँ।
इसके अलावा कई फैसले सुप्रीम कोर्ट में पंकज बंसल का एक महत्वपूर्ण फैसला आया था कि सिर्फ इस आधार पर आप गिरफ्तारी नहीं कर सकते कि सम्मन में सम्मन के तामील नहीं हुआ, पूछताछ में शामिल नहीं हुए या पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहे हैं, सिर्फ इसी आधार पर आप गिरफ्तार नहीं कर सकते किसी को।
हाँ। हाँ।
और ऐसे छोटे छोटे करके बहुत सारे जो है ईडी की जो शक्तियां हैं असीमित, उनको कर्टेल किया है, उनको काबू किया है सुप्रीम कोर्ट ने।
हाँ। हाँ। हाँ, समय समय पर अलग अलग कोर्ट
और आज एक बार फिर कह दिया, सिर्फ इंटेरोगेशन, इसने ये बोल दिया पूछताछ में, इसने ये बोल दिया, आरोपी ने ये कहा था और उसने ये कह दिया, ये कहा था, इस पर जो है वो गिरफ्तारी नहीं हो सकती। आप अक्यूज बनाइए लेकिन गिरफ्तारी, यहाँ सिर्फ गिरफ्तारी का मुद्दा है कि किन हालात में, किन सबूतों के बिना पर, किन तथ्यों के बिना पर, किन परिस्थितियों के बिना पर ईडी किसी को गिरफ्तार कर सकती है नहीं कर सकती, ये बड़ा मुद्दा अब तीन जजेस की बेंच सुनेगी और ये बेंच तय कर देगी एक लक्ष्मण रेखा कि ईडी किस हद तक जाकर किसी को आरोपी तो बनाए लेकिन गिरफ्तार करने की ज़रूरत है या नहीं है।
हाँ। हाँ, गिरफ्तारी का मुद्दा, हाँ। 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 हाँ।
ये सुप्रीम कोर्ट अब एक विस्तृत, हम मान के चलिए कि जब भी ये फैसला आएगा, ये अरविंद केजरीवाल के लिए तो बड़ा फैसला होगा ही, लेकिन भविष्य में पीएमएलए के जो केसेस हैं और ईडी की जो शक्तियां हैं उनको लेकर एक बहुत बड़ा जो है वो कानूनी जूरिस्प्रूडेंस, जिसको हम न्यायशास्त्र कहते हैं, पीएमएलए को लेकर वो आने जा रहा है।
हाँ। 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 तो हम ये कह सकते हैं कि भले ही अरविंद केजरीवाल की बात कोर्ट ने पूरी तरह से नहीं मानी, ईडी की बात भी पूरी तरह से नहीं मानी, लेकिन फैसला जो है कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल के पक्ष में ही गया है, क्योंकि अल्टीमेटली उनको अभी कह दिया कि जब तक हम इस मामले को सुन रहे हैं तब तक आप आपको जो है जमानत दे रहे हैं, तो यही अंतरिम जमानत है। इसलिए इसलिए हाँ।
तो ये अंतरिम जमानत ही अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ होती है।
हाँ। हाँ, ईडी केस में जमानत ही नहीं मिलती है।
अंतरिम जमानत उनको मिल गई है, जमानत मिल गई है, अंतरिम जमानत मिल गई है, यानी प्राइमा फेसी पहली नज़र में सुप्रीम कोर्ट को लग रहा है कि वो जमानत के हकदार हैं, जेल से बाहर आने के हकदार हैं, इसलिए दी गई है।
हाँ। हाँ।
वरना वो तीन जजेस को रेफर भी कर सकते थे बिना जमानत दिए।
हम्म, हाँ, ये भी
उन्होंने पहली लाइन में ही बैठते ही जस्टिस संजीव खन्ना ने कहा कि हम बेल को एग्जामिन नहीं कर रहे हैं,
हाँ, ये राहत इस, इसलिए भी है कि कोर्ट ये भी तो कर सकता था कि ये कहे कि हम ये मामला लार्जर बेंच को भेज रहे हैं और बस भेज दिया, लेकिन अरविंद केजरीवाल को यहाँ अंतरिम जमानत भी दी है कि ये बड़ा सवाल है, आगे सुनवाई होगी।
क्योंकि आपके देखिए, अगर कोई अगर कोई व्यक्ति जेल जाने की नौबत पे खड़ा हो तो fundamental right of life curtail हो रहे हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट दखल देता है कि पहले किसी तरह बचा लो फिर हम सुन लेंगे।
हाँ। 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 हाँ हाँ।
लेकिन जो आदमी, जो शख्स पहले से जेल में है उसके फंडामेंटल राइट तो ऑलरेडी कर्टेल हैं।
हाँ।
अगर वो दो महीने से जेल में है तो तीन महीने भी रह सकता है।
ये एक सिस्टम है इस देश में।
हाँ, हाँ।
लेकिन यहाँ पर उन्होंने अंतरिम जमानत दी है, इसका मतलब उनको कहीं ना कहीं लगता है कि फ़िलहाल वो जेल से बाहर आने, और उसमें एक बड़ा फैक्टर ये भी है कि वो बार बार कह रहे हैं कि वो चुने हुए प्रतिनिधि हैं। हम इस बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। हाँ।
और arvind kejriwal की ये दलील कि मैं कोई आतंकवादी नहीं हूँ, मैं दिल्ली दिल्ली का चुना हुआ मुख्यमंत्री हूँ, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को मैं हेड करता हूँ, ये तमाम चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं उनके पक्ष में गई हैं।
हाँ। बहुत बहुत शुक्रिया। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि कैसे ये पूरा मामला भले ही तय नहीं हुआ है, लेकिन arvind kejriwal के पक्ष में चला गया है फिलहाल, क्योंकि अंतरिम जमानत मिल गई है। और अब अगर उनको दिल्ली हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से जहां से भी अगर उनको ज़मानत मिल जाती है तो arvind kejriwal बाहर आ सकते हैं। फिलहाल इंतज़ार करना होगा कि ये जो है कब आता है, कोर्ट की कार्रवाई कैसी रहती है। सुप्रीम कोर्ट दिल्ली से अपने सहयोगी आशीष भार्गव और कैमरा सहयोगी सुशील लाठी के साथ मैं Sharad Sharma, NDTV India.